जोड़ने की क्रियाओं में आपका स्वागत है। मैं जानता हूँ आप क्या सोच रहे हैं, जोड़ आपको इतना महत्वपूर्ण नहीं लगता है। ठीक है, पर मुझे लगता है कि इस वीडियो के खत्म होते होते या कुछ ही दिनों में ये महत्वपूर्ण लगने लगेगा। तो आइए हम शुरू करते हैं कुछ सवालों से। मैं एक पुराने उदाहरण से शुरू करता हूँ। एक जमा एक। मेरा ख्याल है आप पहले से ही जानते हैं कि इसे कैसे करना है, परंतु यदि आपको याद नहीं है तो मैं आपको इसे हल करने का तरीका दिखाता हूँ। मान लें कि मेरे पास है एक, चलो हम इसे संतरा कहते हैं। यदि मेरे पास एक संतरा है और आप मुझे एक और संतरा दे देते हैं तो अब मेरे पास कितने संतरे हुए? आइए देखते हैं। मेरे पास एक और एक दो संतरे हैं। इस तरह एक जमा एक बराबर है दो। मैं जानता हूं कि आप क्या सोच रहे हैं, ये तो बहुत आसान था। चलो अब मैं आपको थोड़ा कठिन सवाल देता हूं। तीन जमा चार कितने होते हैं? ये मेरे विचार में थोड़ा मुश्किल सवाल है। अच्छा, तो हम संतरों पे ही आते हैं फिर। मुझे संतरे पसंद हैं, आपको भी शायद पसंद होंगे, इसलिए मैं इन्हें ही इस्तेमाल करूंगा। ये सचमुच बहुत ही स्वादिष्ट फल है और मैं इसे अक्सर खाता हूँ। तो मान लें कि मेरे पास तीन संतरे हैं, एक, दो, तीन, ठीक है, एक, दो, तीन। और हम मान लें कि आप मुझे चार और संतरे देने वाले हैं। मैं इन्हें पीले रंग में लिखता हूं ताकि आप जान जाएं कि ये वे संतरे हैं जो आप मुझे देने वाले हैं। एक, दो, तीन, चार। इस तरह अब मेरे पास कितने संतरे हुए? ये है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात संतरे। इस तरह तीन जमा चार बराबर है सात। और अब मैं आपको इसके बारे में सोचने का एक और तरीका बताता हूं। इसे संख्या रेखा कहते हैं। यही वह तरीका है जो मैं आजमाता हूं जब मैं भूल जाता हूं। इस तरह संख्या रेखा पर जो भी संख्याएं मैं यहाँ प्रयोग कर रहा हूं सभी को क्रम में लिखता हूं। तो आप जानते ही हैं पहली संख्या शून्य है जो कुछ नहीं है। अगर आप नहीं भी जानते हो तो अब आप जान गए हैं। एक, दो, तीन, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस। यह चलता रहता है। ग्यारह। तो हम कह रहे हैं तीन जमा चार, हम तीन से शुरू करते हैं। मेरे पास तीन हैं और हम इस तीन में चार जोड़ते हैं। हम बस इतना करते हैं कि चार और अंकों तक संख्या रेखा पर दाएं बढ़ते हैं। तो हम बढ़ते हैं एक, दो, तीन और चार। ध्यान दें कि हम केवल एक, दो, तीन, चार अंक तक आगे बढ़े हैं और हम पहुँच गए हैं सात पर, जो हमारा जवाब है। चलो हम कुछ अलग अलग प्रश्न करते हैं। तो यदि मैं आपसे पूछता हूँ कि आठ जमा एक क्या है? ये आप पहले से ही जानते होंगे। आठ जमा एक बिल्कुल अगली संख्या होती है। संख्या रेखा पर हम आठ से शुरू करते हैं और एक जोड़ते हैं। आठ जमा एक बराबर है नौ। आइए कुछ मुश्किल सवालों को हल करते हैं। आपको बता दूँ, यदि आपको मुश्किल लगता है तो आप हमेशा गोले बना सकते हैं या संख्या रेखा खींच सकते हैं और आपके और अधिक अभ्यास करने पर आप इन्हें याद कर लेंगे और आप ऐसे प्रश्नों को चुटकियों में ही हल कर लेंगे। तो मैं दोबारा संख्या रेखा खींचना चाहता हूँ। मेरे पास रेखा खींचने का एक साधन है, इसलिए मुझे भद्दी दिखने वाली रेखाएँ नहीं बनानी चाहिए जो मैं बनाता रहा हूँ। यह देखिए, क्या बात है। ये रेखा बहुत अच्छी दिखाई देती है, मैं इसे मिटाना नहीं चाहता। तो मैं संख्या रेखा खींचता हूँ। शून्य, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। एक कठिन सवाल हल करते हैं। मैं इसे कुछ अलग रंगों में करने जा रहा हूँ। पाँच जमा छः। आप चाहे तो इस वीडियो को रोक कर इसका अभ्यास कर सकते हैं। हो सकता है आप पहले से ही इसका उत्तर जानते हो। यह कठिन इसलिए है क्योंकि इसके उत्तर की संख्या आपके दोनों हाथों की उंगलियों से अधिक है, इसलिए आप इसे अपनी उंगलियों पर हल नहीं कर सकते हैं। मेरा फोन बज रहा है, लेकिन क्लास ज़्यादा ज़रूरी है। <laughs> तो हम पाँच से शुरू करते हैं और हमें इसमें छः जोड़ना है, इसलिए हम बढ़ते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। हम अब ग्यारह पर हैं। इस तरह पाँच जमा छः बराबर है ग्यारह। अब मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, छह जमा पाँच कितने होते हैं? हम्म, क्या आप दो संख्याओं को बदलने के बाद भी वही उत्तर पाते हैं? चलिए हम कोशिश करते हैं। मैं इसे एक अलग रंग में लिखता हूँ ताकि हम सभी चकरा न जाएँ। हम छह से शुरू करते हैं, पीले की तरफ ध्यान मत दीजिए, और इसमें पाँच जोड़ते हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच। लो, हम ठीक उसी स्थान पर पहुँच गए। आप ऐसे ही अनेक सवालों पर इसे आजमा कर देखें और आप देखेंगे कि यह हमेशा कारगर होता है, चाहे किसी भी क्रम में हो। पाँच जमा छह भी वही बात है जो छह जमा पाँच है। यदि मेरे पास पाँच संतरे हैं और आप मुझे छह और दे देते हैं तो मेरे पास ग्यारह हो जाएँगे। यदि मेरे पास छह संतरे हैं और आपने मुझे पाँच दिए तो भी मेरे पास ग्यारह हो जाएँगे। आइए हम कुछ और करके देखते हैं। इसी संख्या रेखा का प्रयोग करते हैं। मैं आपको और भी उलझन में डालूँगा क्योंकि इसके ऊपर बहुत कुछ लिखूँगा। इस बार मैं सफ़ेद रंग का प्रयोग करूँगा। तो तो आठ जमा सात कितने होते हैं? आप इसे अभी भी पढ़ पा रहे हैं तो आठ ठीक यहाँ है। हमें इसमें सात जोड़ने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। हम पंद्रह पर पहुँचते हैं। आठ जमा सात बराबर पंद्रह। तो इससे आपको यह समझ आया कि इस तरह की समस्याओं को कैसे हल करना है और जल्द ही आप कुछ गुणा करना भी सीखने वाले हैं। परंतु जब आप गणित में शुरुआत करने जा रहे हैं तो इसमें बहुत अधिक अभ्यास की ज़रूरत होगी। तो कुछ हद तक आपको उन्हें याद करना शुरू करना चाहिए। मुझे लगता है कि आप जोड़ के सवालों का हल खोजने के लिए तैयार होंगे। और मैं चाहता हूँ आप यह वीडियो तीन साल बाद देखें, आपको मेरी याद ज़रूर आएगी और आप कहेंगे, ये जोड़ कितना आसान था, क्योंकि आपने इतना जल्दी सीख लिया। खैर, अब आपको सारे तरीके पता चल गए हैं, पर यदि आपको कोई मुश्किल हो तो आप संख्या रेखा खींचकर उस पर जोड़ सकते हैं या फिर गोले बनाकर इसका हल निकाल सकते हैं। तो दो तरीकों से आप इसका हल निकाल सकते हैं, संख्या रेखा खींचकर उस पर जोड़ सकते हैं या फिर आप गोले बनाकर इसका हल निकाल सकते हैं। मुझे लगता है कि आप अब जोड़ के सवालों का हल खोजने के लिए तैयार होंगे। मज़े कीजिए।